हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका बहुत बहुत स्वागत है Career Guruji की नई वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में जो नया पैटर्न आया है शिक्षक भर्ती के लिए, उसके बारे में हम आपको सबको डिटेल्स बताने वाले हैं। इस वीडियो में आप जानेंगे सब कुछ डिटेल्स, एक एक बात सब कुछ मैं क्लियर करूँगा, कोई कन्फ्यूजन की बात नहीं होगी, तो वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, वीडियो को शुरुआत करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि यदि आप सरकारी नौकरी की चाहत रखते हैं तो जो भी सरकारी नौकरी के फॉर्म आते हैं, जो भी सरकारी नौकरी से रिलेटेड न्यूज आती है, ये एक वेबसाइट है सरकारी जॉब फाइंड डॉट कॉम, इस पे जो भी फॉर्म आते हैं यहाँ पे अपडेट हो जाते हैं। लेटेस्ट ऑनलाइन फॉर्म के सेक्शन में जो भी नए फॉर्म आते हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं। और जो भी न्यूज आती है अन्य चीज़ों से रिलेटेड, एजुकेशन से रिलेटेड, जो भी अन्य चीज़ें जैसे आर्मी से रिलेटेड फॉर्म, बहुत सारे फॉर्म यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। तो आप इस साइट को फॉलो कीजिए यदि आप एक सरकारी नौकरी की चाहत रखते हैं, सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं। यदि आप अपने मोबाइल में देख रहे हैं इस वेबसाइट को, तो ये वेबसाइट कुछ इस तरह की दिखती है जैसे कि इस समय दिख रही है, ये देखिए। तो आप इसको फॉलो कीजिए, इसके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, या तो डायरेक्टली आप गूगल में जाकर इसे टाइप कर सकते हैं S A R K A R I J O B F I N D dot com. ये देखिए आ गया, और ये फर्स्ट नंबर पे ये वेबसाइट है, इसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी। अब दोस्तों सीधे सीधे मुद्दे पे आते हैं और बात करते हैं कि वैकेंसीज़ का क्या मामला है। देखिए, जो teacher वैकेंसीज़ हैं वो पहले भरी जाती थी लिखित परीक्षा, क्या कह लें, मेरिट के बेस पे। उसके बाद टीईटी आया, टीईटी आया, उसके बाद जो सत्रह बहत्तर हज़ार जो बीएड वालों की वैकेंसीज भरी गई उसको भरा गया टीईटी के मेरिट के बेस पे। अब टीईटी के बाद अब क्या नया प्रोसेस आ रहा है कि टीईटी भी करवाया जाए और एक लिखित परीक्षा भी कराई जाए। अब क्या है इसका मामला मैं बताता हूँ। देखिए, यदि आप एक से आठ तक पढ़ाना चाहते हैं तो आपने शायद बीएड किया होगा या तो बीटीसी किए होंगे या कर रहे होंगे। तो यदि आप बीटीसी कर रहे हैं तो आपके लिए ये लिखित परीक्षा का प्रस्ताव होने वाला है। बीएड वालों के लिए अभी तक कोई न्यूज़ नहीं आया है ऐसा ऐसा ऑफिशियली, लेकिन बीटीसी वालों का ये बता रहे हैं कि बीटीसी वालों में ऐसा होगा। तो मैं बताता हूँ आपको क्या होगा। आपको सबसे पहले देनी पड़ेगी टीईटी की परीक्षा। यदि आप बीएड हैं तब भी, बीटीसी हैं तब भी टीईटी की परीक्षा तो आपको देनी ही पड़ेगी। यूपी टीईटी की परीक्षा आपको देनी पड़ेगी, उसमें क्वालिफाई करना पड़ेगा। अब मैं बात करता हूँ पहले बीटीसी वालों का। यदि आप बीटीसी किए हैं या बीटीसी कर रहे हैं तो आपको भविष्य में क्या होगा कि आपको टीईटी की परीक्षा देनी पड़ेगी।
अब टीईटी की परीक्षा देने के बाद आपको सिर्फ उसे क्वालिफाई करना होगा। क्वालिफाई करने का मतलब जो एक मिनिमम कट ऑफ उसका डिसाइड होगा 80 नंबर 90 नंबर, उसको आपको क्लियर करना पड़ेगा। अभी क्या होता था कि टीईटी के बेस पे जो बहत्तर हज़ार बी एड वालों की मेरिट की भर्ती हुई, तो टीईटी की जो मिनिमम कट ऑफ आया भर्ती के लिए, जो भर्ती के लिए आया, जो आप पढ़ाने के लिए जो फाइनलाइज हुए, मतलब वहाँ पे सेलेक्ट हुए, तो 120 से 125 के बीच आया। अब क्या है, यदि लिखित परीक्षा आ जाती है तो आपको सिर्फ टीईटी क्वालिफाई करना है, मतलब आपको 80 से नंबर, 80 से 90 नंबर लाने हैं। उसके बाद एक लिखित परीक्षा भी देनी होगी। यह लिखित परीक्षा आपको 200 नंबर की होगी। 200 नंबर में क्या-क्या आएंगे परीक्षा में, भाग 1, भाग 2, भाग 3, भाग 4, भाग 5 में होगा। परीक्षा की विषय वस्तु क्या होगी, तर्कशक्ति यानी रीजनिंग, सामान्य ज्ञान यानी जनरल नॉलेज, सामान्य अंग्रेजी और हिंदी, प्रत्येक विषय के 30-30 अंक, संख्यात्मक योग्यता यानी कि मैथ्स, शिक्षण अभिरुचि मतलब एजुकेशन से रिलेटेड प्रश्न। प्रश्नों की संख्या होगी तर्क शक्ति के 20, सामान्य ज्ञान के 40, सामान्य अंग्रेजी के 60, संख्यात्मक योग्यता के 20, शिक्षण अभिरुचि के 60। कुल अंक कितने हो गए, 20 40 60 20 60, तो कुल 20 200 नंबर, 200 प्रश्न रहेंगे, 200 क्वेश्चन रहेंगे। परीक्षा की अवधि जो है, परीक्षा की अवधि 2 घंटे 30 मिनट की होगी, जिसमें कोई भी विषय से अलग अलग कोई सीमा निर्धारित नहीं होगी। अब ये 200 नंबर का ये आपको क्वेश्चन, ये मतलब लिखित परीक्षा देनी होगी, ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा, तो जिसमें आपको ऑब्जेक्टिव मतलब 4 ऑप्शन दिए जाएंगे, आपको उसमें से एक क्लियर करना पड़ेगा, एक मतलब। अब जो ये 200 नंबर की परीक्षा होगी, इसको 60% इसका वेटेज लिया जाएगा और बाकी 40% वेटेज जो है वो आपको जो एकेडमिक्स है, यानी कि 10वीं का, 12वीं का, ग्रेजुएशन का और बीटीसी का, इसमें बीएड की बात अभी नहीं हो रही है, इसको ध्यान दीजिए। 10वीं की, 12वीं का, और ग्रेजुएशन का और बीटीसी का, 10वीं का 10% जो भी आपके नंबर हैं उसके 10%, 12वीं का भी 10%, ग्रेजुएशन का भी 10% और बीटीसी का भी 10% लिया जाएगा, तो टोटल हो गया 40% और ये 60% इसका वेटेज जो ये परीक्षा हो रही है, तो टोटल 60 इसका 40 उसका 100% हो गया, मतलब 100 के नंबर में, 100 नंबर में इसका फिर मेरिट बनाई जाएगी, फिर आपको फाइनल सिलेक्शन होगा। जो आप पढ़ाने के लिए जाएंगे, जो आप फाइनली सेलेक्ट होंगे ट्रेनिंग के लिए या पढ़ाने के लिए किसी भी 1 से 8 तक के स्कूल में या 1 से 5 तक के स्कूल में। तो ये क्राइटेरिया नया आया है, इस पे हालांकि 100% अभी श्योरिटी नहीं है, 100% मोहर नहीं लगी है, इस पे विचार किया जा रहा है, आगे होगा कि नहीं होगा ये देखने वाली बात होगी। लेकिन कुछ न्यूज़पेपर में, जैसे अमर उजाला, दैनिक जागरण की न्यूज़ में थी कि ऐसा ऐसा होने वाला है, जो कि मीटिंग चल रही है, इस पर कैबिनेट का फैसला भी आ चुका है, लेकिन अभी 100% नहीं हो, श्योरिटी नहीं कहा जा सकती थी, लेकिन मैक्सिमम है कि होने के चांसेस हैं, हो सकता है। तो ये आपका क्राइटेरिया रहेगा आगे की, यदि आप पर, जो है टीचर बनना चाहते हैं तो आगे का क्राइटेरिया ये है।
अब बीएड वालों की बात करें, बीएड वालों की, तो बीएड वालों का भी ऐसा हो सकता है आगे जैसे न्यूज आएगी उनके लिए तो मैं आपको बताऊंगा, नहीं तो टीईटी की बेस पर उनकी जो मेरिट हुई थी अभी पिछली भर्ती जो बहत्तर हज़ार की हुई थी टीईटी की बेस पे, तो शायद आगे वैसे ही हो, लेकिन जैसे ही आपको कोई नई चीज़ आती है मैं आपको इन्फॉर्म करूँगा। तो ये सही हुआ या गलत, इसके बारे में हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं। अब सही इस बेस पे हुआ, सही सरकार इस बेस पे कह रही है कि हमें शिक्षण में गुणवत्ता चाहिए। अब शिक्षण में गुणवत्ता चाहिए मतलब कि अच्छे शिक्षक चाहिए, तो इस बेस पे देखा जाए तो सही हुआ है। और यदि स्टूडेंट्स क्राइटेरिया से देखा जाए तो स्टूडेंट्स को एक और एग्जाम में भाग लेना होगा, एक और परीक्षा देनी होगी, तो उस हिसाब से उनके हिसाब से गलत ही हुआ है। लेकिन इस पे अगर हम ध्यान से देखें तो आपको अब क्या होगा कि आपको टीईटी में सिर्फ क्वालिफाई ही करना है। पहले तो आपको क्या होगा कि आपको टीईटी की मेरिट बनती थी, तो आपको टीईटी में सिर्फ क्वालिफाई करना है, तो आपके लिए एक अच्छी बात है, सिर्फ टीईटी में ज़्यादा नंबर नहीं लाने हैं, सिर्फ क्वालिफाई करके आके आपको अगले स्टेज के लिए बढ़ जाना है। और जो ये सेकंड स्टेज की जो लिखित परीक्षा होगी, ऐसा नहीं है कि ये बहुत ही टफ लेवल की होगी, बिल्कुल सिंपल सा इस, इसका भी प्रोफार्मा रहेगा और सिंपल सी परीक्षा होगी, ये जहाँ तक मैं सोचता हूँ। तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं, आप क्या सोचते हैं, सही हुआ गलत, आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं। इसके बारे में आपको कोई और सवाल रह गए हैं तो मुझे बताइए, मैं आपको जवाब दूंगा। और यही है इसके बारे में। तो सरकारी जॉब फंड डॉट कॉम की वेबसाइट की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप ऐसे सरकारी न्यूज़, सरकारी जॉब की वैकेंसी से रिलेटेड इस वेबसाइट को फॉलो किया करिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।